Good morning all of you. आज भारत की सबसे बड़ी समस्या स्किल मैन पावर की है। आप जहां भी जाओ अपॉर्चुनिटीज बहुत ज्यादा, लेकिन स्किल नहीं। लगभग हर एक लोग इंजीनियर के रूप में आपको मिल जाएंगे। लेकिन क्या पहले ऐसा था? बिल्कुल नहीं। हमारी भारतीय सभ्यता और संस्कृति का जो प्रचलन था, जो संविधान था, वो कुछ अलग था। अगर आप देखो तो प्राचीन काल में हमारे यहाँ स्किल मैन पावर की ऐसे ऐसे उदाहरण है जिसे देखकर आप मुंह तले उंगली दबा देंगे। चाहे आप अजंता एलोरा की गुफाओं में चले जाएं, या फिर कैलाश मंदिर में जाएं, या फिर मीनाक्षी टेम्पल, या फिर दक्षिण के ऐसे सैकड़ों मंदिर है जो यह बतलाने में सफल प्रयास करते हैं कि हमारा स्किल कितना अच्छा था। एक माचिस की डिब्बी में पहले इतने बड़े साड़ी को रखा जा सकता था, यह हमारा स्किल था। लेकिन ये सारे स्किल खत्म कहां हो गए, कैसे खत्म हो गए? वास्तविकता क्या है कि जब जो जो हम साक्षर हुए और इंजीनियर होते चले गए, त्यों त्यों हम अपने कामों से मुंह मोड़ना शुरू कर दिए। आप अगर एक किसान को देखें तो वो चाहे जितना भी सीनियर हो, खेतों में जाएंगे। यदि आप अगर डॉक्टर को देखेंगे तो चाहे वो कितना भी सीनियर हो, फ्लू ऑपरेशन थिएटर में जाके ऑपरेशन में हाथ बटाएंगे। चाहे कोई भी हलवाई जो मिठाई बनाते हैं, चाहे वो कितना भी सीनियर हो, आप देखना वो दुकान पर बैठते हैं और बनाने में सहायता करते हैं, अपने एक्सपीरियंस को आने वाले जनरेशन को देते हैं। चाहे सेना हो, हर व्यक्ति अपने अनुभव को नीचे देने का प्रयास करता है। अगर आप अपनी भारतीय सभ्यता, संस्कृति या पुरानी कथाओं को ले तो वहां भी कुछ ऐसी ही प्रचलन थी। भगवान कृष्ण एक मैनेजर के रूप में, एक नेता के रूप में, उन्होंने अपनी उंगली पर पहाड़ को उठाया, तब ग्वाल बाल डंडा लगाकर उसमें अपने आप को ही दिखाने का प्रयास किया कि मैं भी आपके साथ हूं। लेकिन आज की स्थिति क्या है? ग्वाल बाल जो उनके नीचे रहने वाले हैं वो अपनी उंगली लगाए हैं और हम मैनेजर डंडा लगाकर सोचते हैं कि इस पहाड़ को हमने उठाया है। आप पुरानी जितनी भी कलाकृति या फोटोग्राफ्स को देखोगे, विश्वकर्मा भगवान को देखो, हनुमान जी को देखो, हर ने अपने कार्यों का संपादन खुद किया है, न कि दूसरे पर उंगली डाला है। अगर आप विश्वकर्मा भगवान की कोई भी मूर्ति या फोटो को देखोगे तो आप पाओगे वो खुद अपने हाथों से विश्व का निर्माण करते हुए नजर आएंगे। लक्ष्मण जी जब मूर्छित हुए तो वैसे स्थिति में हनुमान जी खुद पहाड़ लाने गए संजीवनी बूटी के लिए, उन्होंने कोई दूसरे को नहीं भेजा।
आज की समस्या यह है कि हम कुछ करना नहीं चाहते, हम केवल करवाने में विश्वास रखते हैं और यही सबसे बड़ा प्रॉब्लम बनता है स्किल मैन पावर का। जब तक आप स्वयं अपने क्षेत्र में अपने कार्यों का संपादन नहीं करेंगे, निश्चित तौर पर जान जाए आपको वह स्किल मैन पावर नहीं मिलेगा जो आप अपेक्षा करते हैं, क्योंकि स्किल तभी उत्पन्न होता है जब वह आपको देखकर कार्यों का संपादन करता है, न कि मीटिंग में सुनकर कार्यों का संपादन करता है। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि आपके क्षेत्र में कार्यों का संपादन अच्छा हो, खुद उतरो, नहीं तो आज की युग में जो मैंने एक एग्जाम्पल दिया, लोग पहले भगवान कृष्ण उंगली पर पहाड़ उठाकर खुद को नेता के रूप में, लीडर के रूप में आगे, मैनेजर के रूप में आगे बढ़ते थे और सारे भार को अपनी उंगली में लेते थे और नीचे के लोग डंडा को डालकर सोचते थे मैं भी इनका साथ दे रहा हूं, या फिर वो लोग इसमें गौरवान्वित अनुभव करते थे। लेकिन आज की परिस्थिति जो मैं देख रहा हूं, वहां पर नीचे के लोग अपनी उंगली लगाए हैं और हम बड़े-बड़े पोस्ट वाले लोग केवल अपनी डंडा को लगाकर, उंगली को लगाकर सोचते हैं कि सारे कार्यों का संपादन हम कर रहे हैं। यहीं से स्किल मैन पावर खत्म होता हुआ चला जाता है। इसलिए यदि आपके क्षेत्र में स्किल चाहिए तो सबसे पहले खुद फ्लोर पर उतरो, कार्यों का संपादन करो। निश्चित तौर पर सारे लोग आपका अनुकरण करेंगे और एक नई कृतिमान, एक नई स्किल इंडिया का आधारशिला रखेंगे। एक चीज ध्यान रखने योग्य बात है, जिसके गुरु होंगे बलवान, उनका चेला होगा पहलवान। अगर आप एक गुरु के रूप में कार्यों का संपादन करते हैं तो निश्चित तौर पर आपके सारे चेले स्किलफुल और पहलवान होंगे, अन्यथा मर्जी आपकी। जय हिंद।